हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है Onlystudy में। काफ़ी दिनों बाद मैं वीडियो डाल रहा हूं क्योंकि इधर लाइन उनका व्यवस्था नहीं था, तो मोबाइल चार्ज नहीं था, इसलिए मैं नहीं डाल पा रहा था। तो चलिए आज हम शुरू करेंगे। वो ख़त्म हो गया ना आपका 2019 का प्रीवियस ईयर ख़त्म हो गया, यह है 2018 का, ठीक है। तो यह पीएम का है, Paramedical वालों के लिए ये वीडियो है। ये आज हम साइंस पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर करिए और नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करिए। तो चलिए शुरू करते हैं। और इसके अलावा आपको पता ही है, मैं 2013 से लेकर 2016 तक का सारे प्रीवियस ईयर का करा चुका हूँ Paramedical का। इसके अलावा अभी अभी आपको मैं बताया 2019 का भी करा दिया हूँ, ये है आपका 2018 का है, ठीक है। तो ये सब नहीं देखे तो ये सब आपको playlist जितना भी है आपका 2000 इतना से लेकर 13 से 16 तक का, उसका playlist बनाया हूँ मैं, आई बटन में दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर देखिए। इसके अलावा मैं बहुत सारे वीडियो बना चुका हूँ Paramedical के रिलेटेड सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट, उसे भी जाकर जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो देखिए क्या कर रहा है, किस युग की उदारी उदासीनीकरण ऊष्मा न्यूनतम होगी? अब किसका होगा उदासीनीकरण ऊष्मा न्यूनतम? तो वो होगी आपका ऑप्शन नंबर डी का, एन एच फोर ओ एच और C H three C double O H का, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम पक्षियों का उदय किस महाकल्प में हुआ? तो किस महाकल्प में हुआ? तो ये हुआ आपका ऑप्शन नंबर बी, मध्यजीवी कल्प में हुआ आपका प्रथम पक्षियों का उदय, ठीक है। चलिए तीन नंबर, पेप्सिन किसका जल विघटन करता है? तो पेप्सिन किसका जल विघटन करता है? तो वो करता है ऑप्शन नंबर ए का, ठीक है। प्रोटीन का करता है पेप्सिन, आपका पेप्सिन जो है जल विघटित करता है प्रोटीन का, ऑप्शन नंबर ए। चलिए चार नंबर देखिए, गृह मक्खी, क्या गृह मक्खी के कुल नाम है? तो गृह मक्खी के कुल नाम क्या है? तो वो है आपके ऑप्शन नंबर डी, मस्कीटी। क्या मस्कीटी है आपका नाम? जो गृह मक्खी जो देहात में गांव में रहता है ना मक्खी, उसको ये इस नाम से हम जानते हैं, इस कुल के अंतर्गत आता है, ऑप्शन नंबर डी। चलिए पांच नंबर, टेस्ला किसका मात्रक है? ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, या क्वेश्चन कई बार आ चुका है, तो बताइए टेस्ला किसका मात्रक है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर बी, चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता की एसआई मात्रक टेस्ला है। आपको कमेंट में मुझे बताना है ये चुंबकीय फ्लक्स किसका एसआई मात्रक है, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या होता है? ये चुंबकीय आघूर्ण, ये काफी इंपॉर्टेंट है ये दोनों, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो इसका आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि मात्रक क्या होता है, ठीक है। चलिए छह नंबर देखिए, कौन सा कौन सामान्यतः स्वचालित वाहनों में शीतलक के रूप में प्रयोग होता है? तो शीतलक के रूप में किसका प्रयोग होता है? तो वो होता है ऑप्शन नंबर सी का, ठीक है, ये ओ एच ग्रुप है मतलब अल्कोहल में का है। अब इसका नाम कमेंट करके मुझे आपको बताना है। ये तो I P S C रूप में हुआ, कार्बन तीन गो तो ये तो फिक्स है कि प्रोप में होगा। अब जो हो आपको बताना है मुझे कमेंट करके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चलिए सात नंबर बताइए, तांबे के तीन तारों के द्रव्यमान का अनुपात, माने तांबे के तीन तार है इसका अनुपात इतना है द्रव्यमान का, तथा उनकी लंबाई का अनुपात देखिए, ये द्रव्यमान दे दिया है, ये लंबाई दिया है, मतलब एम दिया है और एल दिया है, निकाल के निकालना है इन तारों के विद्युत प्रतिरोध का अनुपात क्या होगा। तो मुझे बताइए कमेंट करके क्या होगा, और उसके बाद मैं हल करता हूँ। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अब कैसे होगा ये देखिए, पहले देखिए मास के क्या होता है, धारा जो है ओम, ये लंबाई के क्या होता है, लंबाई के जितना लंबाई बढ़ाइएगा इसका प्रतिरोध उतना ही बढ़ेगा, तो एल के समानुपाती होता है, ठीक है। एक बात क्लियर हो गया। और जो मास होता है इसके व्युत्क्रमानुपाती होता है, इस तरह से है। तो इसको पहले लंबाई को लिखिएगा, अनुपात मान लीजिए पाँच दे रखा है, इसका वन दे रखा है, तो इतना हो गया अनुपात में। फिर इसके बाद तीन है आपके यहाँ लंबाई और इसका भी तीन है, ठीक है। अनुपात इसके बाद पाँच है, एक है और उसके बाद पाँच है, तो एक एक कट गया, तीन तीन, तो क्या बच गया पाँच अनुपात वन अनुपात एक बटा पाँच, ए स्क्वायर होता है, ठीक है, एम एल ए स्क्वायर होता है। तो उसको हल करिएगा तो ये क्या होगा, पाँच से गुना करिएगा पचास पच्चीस, और उसके बाद हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह वन, ठीक है। तो इस तरह से हल करिएगा तो ये आपका फाइनली वैल्यू डी आएगा। थोड़ा इस पर कर पाना मुश्किल है, तो ये इतना ध्यान रखिएगा, इसका ऑप्शन नंबर डी आंसर होगा, ठीक है। अब कैसे होगा तो इसके लिए थोड़ा मैं आपको बता दूं, ये ओम होता है एल स्क्वायर एम। अब इसी पर सबको हल करिएगा तो एक का स्क्वायर, सॉरी पाँच है ना, ये, ये लंबाई ना है तो लंबाई पाँच है, पचास पच्चीस आप बटा वन, इस तरह से। इसके बाद इसको करिएगा एम ए तीन का लंबाई को पहले लिखना है तो लंबाई का अनुपात तीन अनुपात पाँच अनुपात एक है। अब इसके बाद क्या हो गया तीन, तो तीन क्या करिएगा तीन त्रिका नौ होगा। अब बटा एम का वैल्यू क्या दिया है तीन, तो यहाँ तीन लिखिएगा। फिर इसके बाद एक का स्क्वायर करिएगा, नीचे पाँच लिखिएगा, तो फाइनली क्या आ जाएगा आपका पच्चीस अनुपात और तीन से तीन कटेगा, तीन त्रिका नौ होगा ना, नौ, और अनुपात इधर आ जाएगा वन अनुपात पाँच, क्योंकि वन का स्क्वायर करिएगा वन ही होगा। तो ये फाइनली इतना आया। अब इसको हल करिएगा और बाटा भिन्न में नहीं रहता है अनुपात, तो ये पाँच से इसमें गुना होगा तो एक सौ पच्चीस हो जाएगा, ये पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा और एक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो जाएगा। तो इतना सिर्फ ध्यान रखिएगा। तो ओम जो है ना ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मतलब is equal to हो जाएगा एल स्क्वायर बटा एम का।
तो एम का एल का अनुपात यहाँ पर है या द्रव्यमान का यहाँ पर है, वैल्यू रखिएगा बन जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए आठ नंबर देखिए, किस प्रकाश के लिए उत्तल लेंस की फोकस दूरी उच्चतम होगी? तो फोकस दूरी किसका उच्चतम होगा? तो ये होगा ऑप्शन नंबर डी, लाल का ही। तो जानबे करते हैं आप, काफ़ी आसान है, लाल का फोकस दूरी उच्चतम होगा, क्योंकि क्या होगा सबसे यही ना सूर्य के प्रकाश लाल ही ना हमारे तक आता है, बैगनी तो उधर हो जाता है, नीला प्रकाशित, इसीलिए हम लोग को आकाश नीला दिखाई देता है, और यह यह ज़्यादा दूरी तय करता है, इसलिए इसका फोकस दूरी लंबा है, ऑप्शन नंबर डी। चलिए नौ नंबर बताइए, कितने प्रकार के लवण संभव है जब N A O H ortho orthophosphoric अम्ल के साथ क्रिया करता है? तो कितने करता है? तो वो करता है एक, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा एक, ठीक है, एक के को संभव है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसको तो हल करना पड़ेगा, इस पर तो संभव नहीं है, फिर भी देखता हूँ। देखिए इतना संधारित्र को इतना वोल्ट पर आवेशित किया गया और उसके पश्चात उसकी प्लेट में एक, एक की ओम, एक केल्विन ओम वाले प्रतिरोध जोड़ दिया जाता है, तो प्रतिरोध कितनी ऊष्मा बनेगी? तो इस पर तो मुश्किल है बना पाना, लंबा जाएगा, तो आंसर बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर होगा, ठीक है, सॉरी दस नंबर है, ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर होगा, आपका ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा। तो हल करिएगा, फार्मूला पर बन जाएगा आप ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किनका शरीर कैल्शियम के कवच से ढका होता है? किनका शरीर कैल्शियम के कवच से ढका होता है? तो वो होता है ऑप्शन नंबर ए मोलस्का। देखिए मोलस्का के अंतर्गत जितने भी घोंघा हो गए इस तरह से रिलेटेड वो सभी आते हैं मोलस्का के अंतर्गत। ऑर्थोपोडा में आता है आपका जितना आपका जिस इतना ध्यान रखिए, ऑर्थोपोडा में सबसे ज़्यादा जीव आता है और इसमें जिस भी जीव का टांग पाँच छः दस गो बारह गो तेरह गो होता है वो सभी जीव ऑर्थोपोडा में आ जाता है। जैसे आपका जोंक हो गया, किरकिचही हो गई, केकड़ा हो गया, गोजर, मतलब जिसका टांग का संख्या अधिक हो माने गोड़ की संख्या, वो ऑर्थोपोडा के अंतर्गत आता है। और मोलस्का के अंतर्गत घोंघा हो गया, जैसे घोंघा देखे हैं ना, ऐठा जिसके के ऊपर आवरण हो एक कवच हो, वो सब मोलस्का के अंतर्गत आता है। तो ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा, यही ना पूछ रहा है कवच के रूप में, तो ये ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किसकी एक मेसो संरचना होती है? किसकी एक मेसो संरचना होती है? तो वो होती है ऑप्शन नंबर ए का।
टार्टरिक अम्ल का, ठीक, टार्टरिक अम्ल का जो होता है मेसो संरचना होती है टार्टरिक अम्ल का, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए तेरह नंबर, अभिक्रियाओं N two plus three H two आपका ये फाइनली आपका ये बना दिया के वन के टू, तो क्या इसमें रिलेशन होगा? तो ये काफ़ी आसान है, अगर पढ़े होंगे तो ये ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा। के टू जो होगा रूट अंडर होगा के वन का, ठीक है। तो इस ये हो गया साम्य अवस्था के वन और के टू है, तो इसी को आपको बताना है, ठीक है। ये, ये किसी भी समीकरण में के वन जो है वैल्यू फिक्स होता है, ठीक है। स्थिरांक का मतलब होता है निश्चित होना, हर क्वेश्चन में दिया रहता है इसका वैल्यू, अगर सोल्यूशन करने को बोलेगा तो, तो ये ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर देखिए, एक चौदह नंबर एडिट करते वक्त हट गया है तो चलिए कोई बात नहीं। पंद्रह नंबर देखिए, मानव में वसीय कसे कशेरुकु होते हैं, तो मानव में कौन होता है कशेरुकु? तो वो होते हैं ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, बारह गो वसीय कशेरुकु होते हैं, ठीक है। आप कमेंट करके मुझे बताइएगा आपके फेस है, चेहरा, चेहरा में कितने हड्डी होते हैं। इसके अलावा फिर से बताइएगा कान में कितने हड्डी होती हैं, ये कमेंट करके बताइएगा मुझे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर, एक गैसीय अभिक्रिया के लिए के लिए दर इतना आपका ये, ये दे दिया है दर के इस तरह से निकाला जाता है, इंटर पढ़े होंगे तो पता होगा। अगर अभिक्रिया पात्र का आयतन चार गुना घटा दिया जाए तो नया दर क्या होगा, ये आपको बताना है, नया दर क्या होगा। तो ये होगा उसका हाफ का मतलब स्क्वायर होता है, ठीक, जितना वैल्यू दिया है उसके वन बाई का व्युत्क्रमानुपाती में स्क्वायर, तब वन बटा एक्स का वैल्यू फोर दिया है तो माने सोलह, ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा, ठीक है। वन बाई सोलह गुना दर जो है नया उसका मतलब घट जाएगा इतना, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक कृष्णिका का ताप 500 केल्विन है, इन इससे ऊर्जा उत्सर्जन की दर समानुपाती होगी, और किसके समानुपाती होगी? तो ये होगी आपके ऑप्शन नंबर ए का, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए 500 के पावर फोर के, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। चलिए अठारह नंबर, किस तापमान पर ध्वनि की गति उसकी 27 डिग्री सेल्सियस पर गति से दो गुनी हो जाएगी? तो वो हो जाएगी आके ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, 927 सेल्सियस पर, ठीक है, 927 सेल्सियस पर हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वास्तविक विलयन बनने के लिए कणों का आकार किसके बीच होना चाहिए, किससे डैश होना चाहिए, मतलब कम होना चाहिए। तो इस बात को मैं आपको यहाँ पर पूरा डिटेल कर दूंगा, ध्यान से देखिएगा। तो ये होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ये होगा आपका आकार होना चाहिए, ये बात पूछ रहा है। तो देखिए होता क्या है कि विलयन होने के लिए एक नैनोमीटर से एक नैनोमीटर से ज़्यादा और हज़ार नैनोमीटर से कम के बीच में होना चाहिए उसके आकार का साइज। तो सौ नैनोमीटर उसी के बीच में। और वास्तविक विलयन जो है, वास्तविक होने विलयन होने के लिए आपको वन नैनोमीटर से कम होना चाहिए, ठीक है, तो उसी को वास्तविक विलयन बोलते हैं। तो ये ऑप्शन नंबर सी ए जो है ये काफ़ी एकदम करेक्ट है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। लेकिन मुझे इसमें गलती लग रहा है कुछ, किससे कम होना चाहिए, हाँ सौ नैनोमीटर से कम होना चाहिए, ये इसका हो जाएगा वैल्यू, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में मुझे कुछ फॉल्ट है, देखिए मैं आपको क्लियर करता हूँ। वास्तविक विलयन होने के लिए एक नैनोमीटर से कम होना चाहिए उसका आकार, ठीक। और कोलाइडी विलयन होने के लिए एक नैनोमीटर से अधिक और हजार नैनोमीटर से कम होना चाहिए कोलाइडी विलयन के लिए, ठीक है। निलंबन के लिए हजार नैनोमीटर से अधिक होना चाहिए उसका आकार कणों का। तो क्लियर हुआ। तो ये वास्तविक विलयन के लिए एक नैनोमीटर से कम होना चाहिए, ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए इसमें, लेकिन इसमें नहीं दिया है तो ये गलती है, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आंसर होगा उन्नीस का ऑप्शन नंबर डी। चलिए देखते हैं बीस नंबर, कौन एक कवक नहीं है। अब कौन एक कवक नहीं है तो वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए कवक नहीं है, प्लेसोमीडिया एक कवक नहीं है, बाकी सब कवक है, ठीक है, तीन को कवक है, ये कवक नहीं है। चलिए इक्कीस नंबर, डी नाइट्रीकरण किसके द्वारा किया जाता है? तो डी नाइट्रीकरण किसके द्वारा किया जाता है? तो वो किया जाता है ऑप्शन नंबर डी क्लोरोस्ट्रीडिंग द्वारा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोलिए, लार किस परिवर्तन परिवर्तन का प्रेरण करती है? लार अभी तो बताने वाला नहीं है, कई बार आप जानते पढ़े होंगे, तो ये हो जाएगा स्टार्च को माल्टोज में, ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या दे रहा है तेईस नंबर, तो ये आपका न्यूमेरिकल टाइप का है।
चलिए ये मैथ नहीं ना है। चलिए, एक कार एक सीधी सड़क पर एक समान त्वरण से चल रही है, वह बिंदु P और Q से इतना किलोमीटर और इतना माने इतना वेग से चला, तो Q और P के मध्य का वेग क्या होगा? मध्य Q और P के मध्य बिंदु का कार का वेग क्या होगा, यही पूछ रहा है। मतलब दोनों एक दूसरे से चला, दोनों बिंदु पी क्यू, पी और क्यू से क्रमशः इतना और इतना बिंदु किलोमीटर से वेग से गुजरते हैं। मान लीजिए यह पी हो गया, ये क्यू हो गया, ये इधर से चला, ये इधर से चला, ठीक है। एक कार सीधी सड़क पर एक समान त्वरण से चल रही है और दो बिंदु, दो गो बिंदु एक एक कार है, इतना और इतना किलोमीटर के से वेग से पार करता है। चलिए इसको मैं आंसर बता देता हूँ क्योंकि ये इस पर संभव नहीं है कर पाना, ठीक है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो जाएगा। चलिए दो क्वेश्चन और है। देखिए किसमें गैलेक्टोज होता है? अब किसमें गैलेक्टोज होता है तो वो होता है ऑप्शन नंबर बी पर, ठीक, सुक्रोज पर। इसमें भी गैलेक्टोज होता है तो सुक्रोज पर होता है। चलिए अट्ठाईस नंबर देखिए, पच्चीस नंबर, आठ P P M S O two का अर्थ है कि आठ मिली एस ओ टू वायु के कितने मिली में विद्यमान है? तो वो है ऑप्शन नंबर बी, दस के पावर छः में विद्यमान है, इतने अणुओं में। तो ये रहा साइंस का क्वेश्चन। आगे हम मिलते हैं, ये देख सकते हैं अंकगणित मैथ में मिलेगा। इसमें क्या किया है कि तीनों को मिला कर दे दिया है। अब मुझे ये क्लियर नहीं हो रहा है कि ये Paramedical का ही है, फिर भी चलिए मुझे जो क्वेश्चन मिला वही कराया हूँ, ये मैं अपने तरफ से नहीं कुछ किया हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, और अच्छा लग गया तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। Thanks for watching my video, thank you.